सभी anganbadi बहनों को मेरा नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि पोषण ट्रैकर ऐप में आज फिर से दो नए अपडेट आए हैं, जैसे कि पहला अपडेट है कोड ऑप्टिमाइजेशन, दूसरा है माइनर बग फिक्सेस। देखिए ये एक अजीब अपडेट है जिसके बारे में आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं कि तीन अप्रैल को ये अपडेट आया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक करके देख सकते हैं कि इसमें अभी कौन सा वर्जन आया हुआ है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं 12.8 का नया वर्जन यहाँ पे आया हुआ है, तो आपको अपडेट कर लेना है। और यहाँ पे आप लोगों को अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप लोग सिंपली अपडेट कर लीजिएगा। नहीं तो पोषण ट्रैकर ऐप को खोलेंगे तो वहाँ पे भी कोई काम करेंगे तो वहाँ पे आपसे अपडेट करने का ऑप्शन मांगेगा, तो आप लोग वहाँ से भी अपडेट कर सकते हैं। चलिए जानते हैं दो नए अपडेट क्या है। तो चलिए फाइनली पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करके यहाँ से हम लोग ओपन कर लेते हैं। अगर आप सभी anganbadi बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हम आ चुके हैं पोषण ट्रैकर ऐप के होम पेज पे। उसके बाद सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जो ये नया अपडेट आया हुआ है जिसमें कि जो होम विजिट है उसमें सुधार किया गया है कि नहीं किया गया है। जैसे कि किसी भी लाभार्थियों कैटेगरी को हम लोग ओपन करते हैं और यहाँ पे लेट वाले ऑप्शन में जाते हैं। जैसे कि बहुत सारी anganbadi बहनों का कमेंट आ रहा है कि होम विजिट में जो लेट वाला ऑप्शन है वो उसमें खुल ही नहीं रहा है। तो देखिए इसमें जो अपडेट है वो उस अपडेट में भी ये होम विजिट वाली जो प्रॉब्लम है वो ठीक नहीं हो पाई है। यहाँ पे भी आप लोग क्लिक करके देख सकते हैं कि होम विजिट में किसी भी प्रकार के कोई काम नहीं हो पा रहा है जो लेट वाले ऑप्शन में चले गए हैं। अगर आप लोग को यहाँ पे डेटा सबमिट करने के लिए मिलती है तो वो आप लोग यहाँ पे तो आसानी से कर लेते हैं, लेकिन लेट वाले ऑप्शन में जाके किसी भी लाभार्थियों का डेटा अभी आप लोग सबमिट नहीं कर पाएंगे। और चलिए यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी को ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद और जिन लाभार्थियों को आप लोग नया यहाँ पे आधार वेरीफाई कर रहे हैं तो उनका आधार वेरीफाई तो हो जा रहा है, लेकिन अभी भी एक प्रॉब्लम यहाँ पे दिखाई दे रही है जो हमेशा से दिखाई देती आ रही है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जिनका भी इन प्रोग्रेस है उसके बारे में यहाँ पे कोई भी अपडेट चेंज नहीं की गई है, ना ही इसमें कोई सुधार किया जा रहा है कि जो भी लाभार्थियों का आधार वेरीफाई नहीं हो रहा है उसको यहाँ पे सुधार करके ठीक किया जाए। लेकिन अजीबो-गरीब अपडेट आ जाती है। कोड ऑप्टिमाइजेशन, कोड ऑप्टिमाइजेशन क्या है, जैसे कि हम इस पोषण ट्रैकर ऐप में अपडेट करने के बाद सभी कैटेगरी में जाके सर्च कर चुके हैं कि कोड ऑप्टिमाइजेशन क्या है। कहीं पे भी इसकी कोई जानकारी हमें नहीं मिल पाई है कि कोड ऑप्टिमाइजेशन आखिर में अपडेट आया है तो कहाँ आया है और इसमें कोड ऑप्टिमाइजेशन कहाँ पे अपडेट किया गया है, कहीं पे भी हमको नज़र नहीं आया। इसीलिए हम बोले कि ये अजीब अपडेट किस प्रकार की आई हुई है। देख सकते हैं किसी भी लाभार्थी की कैटेगरी में सारा चीज़ हम सर्च करके ही आपको दिखा रहे हैं, तो इसमें कहीं भी कोड ऑप्टिमाइजेशन का जो अपडेट है वो हमें नज़र नहीं आया है। आप सभी को इस कोड ऑप्टिमाइजेशन के बारे में कोई जानकारी मिलती है कि ये अपडेट कहाँ पे आया हुआ है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए, आप लोग को भी पोषण ट्रैकर ऐप ओपन करने के बाद कोई भी कोड ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन नज़र नहीं आएगा। तो इस प्रकार से ये अपडेट आया हुआ है जो अजीबो गरीब अपडेट है। और जो माइनर बग फिक्सेस है वो तो हमेशा से ही आप लोग देखते हैं, पोषण ट्रैकर ऐप में जो प्रॉब्लम है उसको ठीक किया जा रहा है, ये ठीक होगा वो ठीक होगा, कहीं पे भी कोई सुधार नहीं होता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। हमें भी कोई अपडेट मिलती है कोड ऑप्टिमाइजेशन के बारे में और उसके बारे में क्या जानकारी है हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।